एक्सलेंसीज हमारे करीबी सहयोग को और व्यपक बनाने के लिए मैं कुछ सुझाव आपके सामने रखना चाहूंगा पहला है स्पेस के ख्षेत्र में सहयोग हम ब्रिक्स सैट्रेलाइट कॉंस्ट्रिलेशन पर पहले से काम कर रहे हैं कि एक कदम आगे बढ़ाती हुए हम ब्रिक्स स्पेस एक्स्प्रोरेशन कॉंस्ट्रियम बनाने पर विचार कर सकते हैं इसके अंतरगत हम स्पेस रीसर्च वेधर मॉनिटरिंग जैसे छेत्रों में ग्लोबल गुड के लिए काम कर सकते हैं मेरा दूसरा सुझाव है शिक्षा स्किल डेवलप्मेंट और टेक्नोलोजी में सैयोग ब्रिक्स को एक फ्यूचर रेडी और रेलेशन बनाने के लिए हमें अपनी सुसाइटीज को फ्यूचर रेडी बनाना होगा इसमें टेक्नोलोजी की एहम भूमिक रहेगी भारत में हमने दूर सुदूर तथा ग्रामिन छेत्रों के बच्चों और उनके तक शिक्षा पहुचाने के लिए दिक्षा याने डिजिटल इंफ्रासेक्टर फर नॉलेज शेरिंग प्लेटफॉर्म बनाया है साथी स्कूल के विद्यार्थों के बीच इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए हमने देश भर में कि दस हजार अटल टिंकरिंग लेप्स बनाये हैं भासा समंधी बादाओं को हटाने के लिए भारत में AI बेस लेंग्वेज प्लेटफॉर्म भाश्यूनी का इस्तिमाल किया जा रहा है वेक्सिनेशन के लिए कोविन प्लेटफॉर्म बनाया गया है डिजिटल पब्लिक इंफ्रसेक्टर यानि इंडिया स्टेक के माध्यम से पब्लिक सर्विस डिलिवरी को रिवलुशनराइज किया जा रहा है विवितता भारत के एक बहुत बड़ी ताकत है भारत में किसी सम सब्सक्राइज का हल इस विवितता की कसोटी से निकल कर आता है इसलिए यह सॉलुशन्स विश्व के किसी भी कौने में आसानी से लागू हो सकते हैं इस संदर में भारत में विक्सित इन सभी प्रेश्फॉर्म को ब्रिक्स पार्टनर्स के साथ साजा करने में हमें खुशी होगी मेरा तूसरा सुझाव है कि एक दूसरे की ताक्तों की पहचान करने के लिए हम मिलकर स्किल मैपिंग पर कर सकते हैं इसके माद्यम से हम विकास यात्रा में एक दूसरे के पूरक बन सकते हैं मेरा चौता सुजाव है बिग कैट्स के सबंद में ब्रिक्स के पांचों देशों में बड़ी संख्या में विभीन्न प्रजातियों के बिग कैट्स पाए जाते हैं इंटरनेशनल बिग कैट अलाइंस के अंतरगत हम इनके समरक्षन के लिए साजा प्रयास कर सकते हैं मेरा पांचवा सुजाव है ट्रेडिशनल मेडिसिन को लेकर हम सभी देशों में ट्रेडिशनल मेडिसिन का इको सिस्टिम है क्या हम मिलकर ट्रेडिशनल मेडिसिन की रिपो सकते हैं